Hello students, welcome to my channel maths with Pooja. बेटा कक्षा आठ की गणित कार्यपुस्तिका का अध्याय दस है ये, जिसका नाम है ठोस आकारों का चित्रण। बहुत दिन से बच्चे कह रहे थे कि मैम इसका SOLUTION लाएं। पहले नौ अध्याय मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोड हैं, तो उन सभी नौ चैप्टर्स का SOLUTION आप मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट में देख सकते हो। प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगी। और जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सबसे पहले भाई सब्सक्राइब कर लें। बड़ी मेहनत से मैं आपके लिए लेक्चर तैयार करती हूँ। अगर आप सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस करोगे तो आपको मेरे लेक्चर तुरंत मिल जाएंगे। चलिए अब हम शुरू करते हैं प्रश्न संख्या एक से। नीचे कुछ वस्तुओं के नाम लिखे हैं: कागज़, स्लेट, रोटी, डंडा, चादर, चार्ट, शक्कर का डिब्बा, अलमारी, ज्यामितीय बॉक्स और शार्पनर। इनमें से कौन सी वस्तु सिक्के जैसी है? तो मैंने पहले ही लिख दिया है स्लेट और रोटी। क्यों? सिक्का कैसा होता है? ऐसा होता है। स्लेट भी ऐसी ही गोल हो, स्लेट सिक्के जैसी नहीं होती है भैया। यहाँ पर मैंने गलत लिख दिया है, एक मिनट भाई। स्लेट गोल नहीं होती है, रोटी गोल होती है, रोटी गोल होती है। तो इसको स्लेट को आप यहाँ से हटा दो, स्लेट को आप यहाँ से हटा दो, गलत है ये। केवल और केवल रोटी है जो कि सिक्के के जैसी होती है। दूसरे भाग पर आ जाओ, आगे देखते हैं इनमें से कौन सी स्लेट के आकार की है। तो कागज, चादर, चार्ट और डंडा। स्लेट भी आयताकार होती है और ये चारों भी आयताकार हैं। तीसरे भाग पर आ जाओ, कौन सी संदूक के आकार की है? शक्कर का डिब्बा, अलमारी, ज्यामितीय बॉक्स और शार्पनर। ठीक है, अब ये कहता है कि तुमने ब्लैक बोर्ड को किसके जैसा लिखा और अलमारी को किसके जैसा? ब्लैक बोर्ड और, और अलमारी में क्या अंतर है? तो भाई ब्लैक बोर्ड तो हमने लिखा है स्लेट की तरह का, अलमारी हमने लिखी है संदूक के आकार की। अंतर क्या है? अंतर ये है कि ब्लैक बोर्ड की केवल क्या है, लंबाई और चौड़ाई है। सुन ले मेरी बात कि आप लिखेंगे, ये मैं लिखना भूल गई यहाँ पर, ब्लैक बोर्ड की केवल लंबाई व चौड़ाई है और संदूक की लंबाई भी होती है, चौड़ाई भी होती है और संदूक की ऊंचाई भी होती है। तो ये बात आप लिख देना। अब दूसरे सवाल में ये कहता है कि ब्लैक बोर्ड एक आयत है, ये है भाई आयत। तो ये कहता है कि आयत के क्या गुण होते हैं, निम्न में से छांटो। क्या सभी भुजाएं बराबर होती है? तो हमने लिख दिया नहीं, सभी भुजाएं बराबर नहीं होती हैं। आगे पूछता है कि आयत की, मैं यहाँ एक आयत बना ही देती हूँ आपके लिए पहले।
ये मैंने आयत बना दी। अब ये कहता है कि आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, तो बिल्कुल ठीक है। सभी कोण समकोण होते हैं, यानी प्रत्येक कोण नब्बे का होता है, ये भी ठीक है। आसन्न भुजाएं बराबर होती हैं, ये गलत है। आसन्न कौन कौन सी होती हैं, ये वाली और ये वाली, और ये दोनों बराबर बिल्कुल भी नहीं है। विकर्ण बराबर होते हैं, बिल्कुल सही है। एक विकर्ण ये है और एक विकर्ण आपका ये है, और ये दोनों आपस में हमेशा बराबर होते हैं। विकर्ण समद्विभाजित करते हैं, यह भी बिल्कुल सही है। जहाँ पर ये विकर्ण एक दूसरे को काटते हैं तो ये हिस्सा इसके बराबर और ये हिस्सा इसके बराबर। विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं, ये बिल्कुल गलत है। आयत के विकर्ण नब्बे पर नहीं काटते। और लास्ट पार्ट ये कहता है कि विकर्ण समकोण पर बराबर काटते हैं, जो कि गलत है। अब ये क्या समझा रहा है कि ऐसी वस्तुएं जिनमें केवल दो आयाम यानी लंबाई और चौड़ाई पर ही विचार किया जा सके, वो दो आयामी टू डी, इंग्लिश में डी का मतलब होता है डायमेंशन, डायमेंशन का मतलब होता है लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, मोटाई। तो जिन आकृतियों की केवल दो डायमेंशन होती हैं उन्हें दो आयामी कहते हैं, और जिन आकृतियों की लंबाई चौड़ाई के साथ ऊंचाई, गहराई, मोटाई भी होती है उन्हें तीन आयामी या थ्री डी वस्तुएं कहते हैं। अब इनका कुछ उदाहरण आपको दिया गया है कि नीचे दी गई चीज़ों के बारे में विचार करो। ये बहुत सी चीज़ें लिखी हुई हैं, कागज़, ब्लैक बोर्ड, पापड़, किताब, कूलर, टीवी, बाट, गेहूं की कोठी, पानी की टंकी, मम्मी की साड़ी, दुपट्टा, पेन, रबड़। इनको टू डी यानी द्विआयामी यानी जिनमें केवल लंबाई या चौड़ाई होती है, और थ्री डी यानी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई या गहराई होती है, उनमें छांटो। तो ये मैंने यहाँ पर छांट कर लिख दी है, आप देख सकते हो। द्विआयामी में कागज़ लंबाई चौड़ाई, ब्लैक बोर्ड की लंबाई चौड़ाई, पापड़ की कोई मोटाई नहीं होती, मम्मी की साड़ी की मोटाई नहीं होती और दुपट्टे की मोटाई नहीं होती। तीन आयामी में देखो भाई, किताब, कूलर, टीवी, बाट, गेहूं की कोठी, पानी की टंकी, पेन, रबड़, इन सब की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई या गहराई या मोटाई जरूर होगी। अगले प्रश्न पर आ जाओ भाई। नीचे कुछ आकार दिए गए हैं, बनाए गए हैं, उन्हें पहचानो और उनके नीचे लिखो कि वह टू डी है या थ्री डी। तो ये सब के नीचे मैंने यहाँ पर लिख दिया है। त्रिभुज है, टू डी होता है, ये बेलन है यानी गिलास है, थ्री डी है, तंबू है, थ्री डी है, वर्ग है, टू डी है, घन है यानी लूडो की गोटी थ्री डी है, लैंप है, थ्री डी है, आयत है, टू डी है, और ये पंचभुज है, टू डी है। ये आपका पिरामिड है, थ्री डी है, ये प्रिज्म है, थ्री डी है, ये भी प्रिज्म है, थ्री डी है, ये वर्ग है, टू डी है। आगे चलते इनको पोज करके वीडियो को फिर आप भर लेना। और ये भी आपका प्रिज्म है, थ्री डी है, ये एक तरह का तंबू है, थ्री डी है, ये वो है रोम्बस ट्रापीजियम है, यानी कि ट्रापीजियम को बोलते हैं समलंब, टू डी है, शंकु थ्री डी है, ये भी थ्री डी है, घनाभ है और ये टू डी है। आगे चलते हैं। ये कहता है कि ऊपर दी गई चीज़ों के अलावा कुछ और दो टू डी थ्री डी के उदाहरण दो। तो ये मैंने लिख दिया है। टू डी में कागज़ है, रुपया यानी करेंसी वाला नोट है, कैलेंडर है, कैलेंडर है। थ्री डी में मोबाइल है, रिमोट है, गिलास है। अब ये कहता है छीली हुई पेंसिल के बारे में विचार करो कि किस आकार की है। तो आप देखोगे तो नीचे से तो ये बेलनाकार है और ऊपर से ये शंकु के आकार की है, तो शंकु और बेलन दोनों के आकार की है। आगे चलते हैं इसी के दूसरे भाग पर। ऐसी कुछ और वस्तुओं के नाम लिखो जो एक या एक से अधिक आकारों से मिलकर बनी है। सॉफ्टी, छत का पंखा, लट्टू, तंबू। तो इन्होंने और पूछा था तो मैंने नीचे लिख दिया है सॉफ्टी कैसे बनती है। शंकु और अर्धगोला से आप चाहो तो यहाँ पर इसको बनाकर भी दिखा देना। छत का पंखा, आप हर घर के छत का पंखा देखना लगभग इस तरह का होता है। तीन उसकी पंखड़ी होती हैं जो कि आयताकार होती हैं और बीच में गोला होता है। लट्टू, लट्टू अगर हम इसको आइसक्रीम को उल्टा कर दें तो वो लट्टू बन जाता है। और तंबू, कई तंबू इस तरह के स्पेशल होते हैं कि नीचे से शंकु वो बेल बेलन होता है और ऊपर से शंकु। तो ये मैंने लिख दिया है। सातवें प्रश्न पर आ जाओ। नीचे कुछ मिश्रित आकारों के बारे में लिखा है, उसे पढ़कर उन आकारों को बनाओ। नीचे कुछ मिश्रित आकार हैं, आयत के ऊपर त्रिभुज, तो ये मैंने पहले ही बना रखे हैं, आप वीडियो पॉज करके इनको दोबारा देखकर अपनी workbook में भर लेना। त्रिभुज पर बना अर्धवृत्त, तो ये आपका त्रिभुज है और ये इस पर अर्धवृत्त है। एक बेलन के दोनों सिरों पर शंकु, तो बेटा ये बेलन है, ऊपर एक शंकु है, नीचे एक शंकु है। और लास्ट पार्ट है अर्धगोला, ये अर्धगोला यानी कटोरी, उसके ऊपर है बेलन और बेलन के ऊपर है शंकु। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या आठ है ये। नीचे कुछ आकार बनाए गए हैं, प्रत्येक के नीचे लिखो कि प्रिज्म है या पिरामिड। पिरामिड की क्या खासियत होती है कि सारे पिरामिड एक कोने पर, एक वर्टेक्स पर मिलते हैं। इनके सभी फलक त्रिभुजाकार होते हैं, देख लेना। जबकि प्रिज्म के सभी फलक या तो समांतर चतुर्भुज होंगे, आयत मतलब समांतर चतुर्भुज होते हैं क्योंकि आयत और वर्ग भी समांतर चतुर्भुज होते हैं। तो ये मैंने सब पर लिख दिया है। ये प्रिज्म है, ये पिरामिड है, प्रिज्म है, प्रिज्म है और ये भी आपका क्या है, पिरामिड है। आगे चलते हैं। आगे ये कहता है कि नीचे प्रिज्म और पिरामिड के बारे में कुछ बातें लिखी हैं, तुम बताओ कौन सी बात पिरामिड की है और कौन सी प्रिज्म के बारे में सही है। इनका आकार और ऊपरी सिरा सर्वांगसम है, तो वो प्रिज्म होता है। देख लो एक बार कैसे।
ये देखो, ये प्रिज्म है, नीचे भी वर्ग है, ऊपर भी वर्ग है, यानी कि आमने सामने के सिरे सर्वांग सम है। इसमें भी देख लो, ऊपर भी स्टार बना हुआ है और नीचे तली में भी स्टार बना हुआ है। तो ये प्रिज्म होते हैं, इसमें नीचे भी त्रिभुज है और ऊपर भी त्रिभुज है। क्लियर है? आगे बढ़ो। इनके आधार के अलावा सभी फलक समांतर चतुर्भुज होते हैं तो वो प्रिज्म है, जबकि आधार के अलावा सभी फलक त्रिभुज होते हैं वो पिरामिड है। घन किसका उदाहरण है? प्रिज्म का। बेलन एक प्रिज्म क्यों नहीं है? क्योंकि बेलन में आधार तो वृत्ताकार होता है, लेकिन चारों तरफ कोई समांतर चतुर्भुज नहीं है, ये गोलाई में होता है, तो इसके फलक समांतर चतुर्भुज नहीं है। आगे ये कहता है क्या शंकु एक पिरामिड है? हाँ नहीं के साथ कारण भी बताओ। तो नहीं, शंकु के फलक त्रिभुजाकार नहीं होते हैं। चलें आगे। ये है बेटा प्रश्न संख्या बारह, जिसमें कहा गया है कि सारणी को पूरा करो। ये आपकी बुक में भी आए हैं, मैंने पूरा चैप्टर टेन रिकॉर्ड करके अपने चैनल पर डाल रखा, आप इनको वहाँ से भी समझ सकते हो। ये आपको आकार दिया गया है, इसके फलक बताने हैं यानी फेस, शीर्ष बताने हैं यानी वर्टेक्स, किनारे बताने हैं यानी एज। और फिर आपने जांच करना, यहाँ लिख रहा है बहुलक, बहुलक नहीं आएगा, बहुफलक है या नहीं। एफ जमा वी घटा ई बराबर है दो। एक मिनट भैया देखो, ये कहता है कि एफ में वी जोड़ो और ई घटा दो, अगर उत्तर दो आया तो बहुफलक है वरना नहीं है। ठीक है, अब देखो ये घनाभ है, घनाभ में छह फलक हैं, एक दो भाई चार दीवार, एक छत और एक नीचे, छह तो फलक हैं। ठीक है, और शीर्ष पढ़ लो, एक दो तीन चार ऊपर है, चार नीचे है, तो आठ शीर्ष है, बारह किनारे हैं, देख लो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह किनारे। अब आठ और छः को जोड़ो चौदह आएगा, चौदह में से बारह घटाओगे दो आएगा, तो हाँ यह बहुफलक है। इस तरह हमने जांच करनी है। आगे चलते हैं, शंकु है आपका, शंकु में एक फेस ही होता है और एक नीचे, तो दो फेस हैं, कोई किनारा नहीं है, कोई शीर्ष नहीं है। दो जमा जीरो घटा जीरो दो आ गया, तो यह बहुफलक है। लेकिन ये चीज़ बेलन पर लागू नहीं होती है, क्योंकि बेलन का एक ये फलक है, एक ऊपर एक नीचे, तीन फलक है, कोई किनारा नहीं है, कोई शीर्ष नहीं है, और ये उत्तर दो के बराबर नहीं आ रहा, तो यह बहुफलक नहीं है। अब ये आपका समलंब है, तो एक दो तीन चार तो किनारे हैं, एक फलक है और शीर्ष जीरो नहीं है भैया, मैं गलत लिख गई यहाँ पर, आ, किनारे चार हैं और शीर्ष भी चार हैं, शीर्ष भी आप यहाँ ठीक कर लेना भाई, चार हैं, तो ये हो गया, इनमें से घटाओगे तो उत्तर एक आएगा, तो दो के बराबर तो उत्तर तब भी नहीं आएगा, तो इसको ये ठीक कर लेना, फिर समझो मेरी बात को, ये जीरो नहीं है, ये चार है, यहाँ चार करोगे तो ये दो के बराबर नहीं आएगा। अब हम आगे चलते हैं, ये एक प्रिज्म है, षटफलक प्रिज्म है ये, ठीक है। एक आ, एक दो तीन चार पाँच छः, छः फलक नीचे हैं, छः भुजाएं हैं, तो षट भुजाएं नीचे, षट भुज ऊपर, तो षट फलक प्रिज्म है ये। तो आप गिन लेना, इसके आठ तो फेस हैं, ठीक है, छः इधर, एक ऊपर एक नीचे, बारह एज हैं, ठीक है, बारह एज नहीं है सॉरी, शीर्ष हैं, बारह शीर्ष हैं और अट्ठारह एज है। बारह और आठ को जोड़ोगे बीस में से अठारह गए दो, तो हाँ यह बहुफलक है, ठीक है। आगे चलते हैं, ये नीचे आपका एक वर्ग है और उसके ऊपर चार त्रिभुज हैं, तो ये पिरामिड है। तो इसके पांच तो फेस हैं, चार त्रिभुज हो गए और एक नीचे। शीर्ष कितने हैं, एक यहाँ है और चार कोने नीचे हैं। शीर्ष नहीं, शीर्ष तो हाँ शीर्ष वही होता है, ठीक है। और एज माने किनारा, पांच ही किनारे, एक दो तीन चार और चार किनारे नीचे, आठ किनारे हैं एज। तो आप पाँच और पाँच हो गया दस, दस में से आठ गए दो, तो इसका उत्तर हाँ आएगा। और ये लास्ट है पंचभुज का, एक फेस है, पांच शीर्ष हैं और पांच ही किनारे हैं, लेकिन उत्तर एक के नहीं, यहाँ ना तो दो के बराबर उत्तर नहीं है, तो यह भी हमारा जो है बहुफलक नहीं है। अब हम आगे बढ़ते हैं। ये भी देखो मैंने बना रखा है, इस पर आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। नीचे दिए गए फलक के आधार पर प्रिज्म और पिरामिड बनाओ। नीचे आयत, तो ये देखो नीचे आयत बनाई, चार डंडे ऐसे खड़े करे और एक आयत और ऊपर बन गई, तो ये तो है प्रिज्म। लेकिन नीचे है आयत, ध्यान देना मेरी बात पर, एक बार इसको थोड़ा सफाई से मैं कोशिश करती हूँ तुम्हें दिखाने की। नीचे आयत है, चारों कोनों पे एक एक त्रिभुज है, एक यहाँ है, एक यहाँ, दो परली तरफ है, तो ये पिरामिड है। अब ये कहता है कि नीचे त्रिभुज होना चाहिए, तो ये तो त्रिभुज है मैंने बनाया है, फिर एक डंडा यहाँ से, एक डंडा यहाँ से, एक यहाँ से, ऊपर भी त्रिभुज बना दिया, लेकिन नीचे त्रिभुज है तो एक त्रिभुज यहाँ से चलाया, एक यहाँ से और एक पीछे से, तीनों एक जगह मिले, ये हमारा पिरामिड है। आगे चलते हैं, पंचभुज, तो ये पंचभुज के आकार का प्रिज्म, पंचभुज आधार का प्रिज्म है और ये पंचभुज आकार का पिरामिड है। ये षटभुज आकार का प्रिज्म है और ये षटभुज आकार का पिरामिड है। तो आप इसमें से देखकर इसको बना लेना। ये कैसे बनाया है, ये पहले मैंने षटभुज बनाया, यहाँ से छह रेखाएं मैंने ऐसे खड़ी की और एक षटभुज फिर ऊपर बना दिया। पिरामिड के लिए एक षटभुज नीचे बनाया, यहाँ से एक त्रिभुज लिया, यहाँ से एक त्रिभुज लिया, यहाँ से एक त्रिभुज लिया और यहाँ से एक त्रिभुज लिया, तो ये पिरामिड बन गया है, ठीक है।
अब हम आगे चलते हैं। ये शायद तेरहवां प्रश्न है, इसको फोटोज खींचते समय दब गया है। नीचे एक कार दिखाई गई है जिसे अलग अलग तरफ से देखने पर निम्न दिखाई देते हैं। भाई ये कार है, सामने से ऐसी दिख रही है, ऊपर से ऐसी दिख रही है, पार्श्व यानी साइड से ऐसी दिख रही है। ये आपके दसवें चैप्टर के बिल्कुल स्टार्टिंग में है इस तरह के प्रश्न। तो अब आपको तरह तरह की फिगर दी गई है और वो पूछी गई है कि कैसी दिखाई देती हैं। तो नीचे दी गई ठोस वस्तुओं के लिए दृश्य बनाओ, मैंने बना दिए हैं, इनको देखकर आपने बनाना है। ये लूडो की गोटी है, सामने से देखोगे तो भी वर, वर्ग है, स्क्वायर है, ऊपर से भी स्क्वायर है और साइड से भी स्क्वायर है। बोतल है, साम, सामने से भी ऐसी दिखेगी, साइड से भी, लेकिन ऊपर से केवल इसका ढक्कन दिखेगा। आगे चलते हैं, ये कुर्सी है, आ, मैं ब्लैक कलर ले लेती हूँ क्योंकि एक दो चीज़ें मिटी हुई हैं तो आपको आसानी से दिख जाएंगी। कुर्सी सामने से ऐसी दिखेगी, ये कुर्सी थोड़ी साइड से बनाई हुई है मैंने, आपकी का हत्था गोल है तो आप इसको ऐसे गोल भी कर सकते हो। और ऊपर से देखोगे तो ये कुर्सी देखो आपकी इस तरीके से, ये मैंने यहाँ बनाई हुई है, तो आप इसको देखकर ये देखो ये ऊपर से दिखेगी, ठीक है। आगे बढ़ूँ, ये मेज है जो सामने से तो भाई ऐसी ही दिख रही थी, दोबारा बनाने की वैसे ज़रूरत थी नहीं, मैंने बना दी थी। और पार्श्व से यानी साइड से बहुत थोड़ी सी दिखेगी, छोटा हिस्सा दिखेगा तो ऐसे दिखेगी साइड से। और ऊपर का हिस्सा ये है तो ये ऊपर से ऐसी दिखेगी। आप इसी वक्त वीडियो को यहीं पर पॉज कर लेना और इसमें से देख देख कर आप अपनी workbook में इसको भर लेना, ठीक है बेटा। आगे चलती हूँ मैं। देखिए नीचे किसी आकार का, नीचे किसी आकार का सामने का, पार्श्व का और ऊपर का दृश्य दिया है कि भाई ये तीन घन जुड़ रहे हैं तो सामने से तो ये ऐसे दिख रहे हैं, ऊपर पार्श्व यानी साइड में से, साइड में से तो एक ही डब्बा दिखेगा तो ये दिख रहा है, और ऊपर से भी तीन दिख रहे हैं तो ये दिख रहा है। अब आपको भी कुछ आकृतियाँ दी गई हैं पंद्रहवें प्रश्न में, उनको आपने पहचानना है कि ऊपर से कैसी दिखती है, पार्श्व माने साइड से कैसी दिखती है, और सामने से, पार्श्व से और ऊपर से। ये एक शंकु ऊपर है और एक नीचे है, तो ऊपर से ट्रांसपेरेंट हम मान के चल रहे हैं, ये शीशे का है तो ऊपर से ऐसा गोल दिखेगा। सुनो मेरी बात ध्यान से, साइड से और सामने से ऐसा ही दिखेगा। तो ये मैंने पार्श्व और सामने लिख दिया है। ये दो घन नीचे हैं और एक उनके ऊपर है। तो भाई जब तुम साइड में से देखोगे, ध्यान से देखना, तो साइड में से ये दो घन दिखेंगे, तो ये तो पार्श्व हो गया। ऊपर से दिखोगे तो ये भी दिखेगा और ये भी दिखेगा और तीसरा भी दिखेगा, तो ये ऊपर से दिखेंगे और सामने से तो हमें दिखाई दे ही रहा है।
क्लियर है? आगे चलो, दो सिलेंडर एक दूसरे से जुड़े खड़े हैं, तो ये तो बिल्कुल क्लियर है कि ऊपर से इनका गोला गोला दिखेगा हमें। आगे बढ़े, सामने से हमें दिख ही रहा है, ये ये हिस्सा दिखेगा, ये सामने से जो बच गया वो पार्श्व से यानी साइड से। और देखते हैं भाई चौथा भाग, ऊपर से जब तुम देखोगे तो ये दिखेगा और ये दिखेगा, तो ये तो ऊपर से हो गया। पार्श्व यानी साइड से देखोगे, बहुत ध्यान से देखना बेटा, साइड से एक तो ये दिखेगा और सिलेंडर कैसा भी हो साइड से चपटा ही दिखता है, तो ये साइड से और ये सामने से हमें दिखेगा। और ये लास्ट है इस चैप्टर, इस लेक्चर का, चैप्टर का नहीं। ये सिलेंडर के ऊपर एक शंकु खड़ा है। अब आपको तो ये लग रहा होगा कि केवल 20 मिनट का लेक्चर है, लेकिन इसको, इस पूरी workbook को भरने में, तैयार करने में मुझे एक घंटा सारा लग गया। तो आपका एक छोटा सा लाइक देना बनता है, आपको सब्सक्राइब कर लेना चाहिए क्योंकि उसके कोई पैसे नहीं लगते हैं और बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स को आपको इसको शेयर करना चाहिए। तो ये अब हम देखते हैं कि सामने से तो बिल्कुल ऐसा दिखेगा और ऊपर से जब तुम देखोगे तो ये गोल दिखेगा, उल्टा कर दिया ना, और सामने से भी इसी तरह का हमें दिखेगा। तो ये आपके पंद्रह प्रश्न, क्या हाँ पंद्रहवा, ये पंद्रहवा प्रश्न था, मैंने करा दिए हैं। कुछ प्रश्न और रह गए हैं जिन्हें हम अगले लेक्चर में कवर करेंगे। लेक्चर पसंद आए then do subscribe my channel and share with maximum students. Thank you.